आत्मा तू यदि मुझ में नहीं तो कुछ भी नहीं है मुझ में नया। आत्मा
तू यदि मुझ में नहीं तो कुछ भी नहीं है मुझ में नया।
तुझसे ही पहचान मेरी, तुझसे ही हूँ मैं जिंदा। तू
आ। सब लोग गाइए, अपने हाथों को उठाइए, अपने हाथों को स्वर्ग की तरफ उठाइए, अंगीकार करिए, बुलाइए उसे।
तू आ, तू आ, तू आ, तू आ। सृष्टि की रचना तुझसे हुई है, सृष्टि को महिमा तुझसे मिली है।
सृष्टि की रचना तुझसे हुई है, सृष्टि को महिमा तुझसे मिली है।
तू ही ज्योति का मूल है, तू ही दिखाता, तू समझाता, यीशु को दुनिया के सामने लाता।
तू ही दिखाता, तू समझाता, यीशु को दुनिया के सामने लाता।
काम तेरे बहुमूल्य है। आत्मा तू प्रभु यीशु की संपूर्णता को बतलाता।
Yes, Lord.
आत्मा तू प्रभु यीशु की संपूर्णता को बतलाता। अंत समय के चिन्हों को तू सबके सामने दिखलाता।
तू आ, तू आ, तू आ, तू आ, तू आ, तू आ, तू
अपने हाथों को स्वर्ग की तरफ उठाइए, मांगिए उससे, मांगिए उससे, मांगिए। प्रभु यहाँ पर है, पवित्र आत्मा यहाँ पर है, मांगिए उससे, मांगिए उससे।
तू आ, तू आत्मा तू आ। हालेलुया। ओ रे बाबा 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 का हेंदो रे बाबा मंदो शेकलारिया। हालेलुया। रे बाबा बाबा लारिया रिया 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 अंदो शेकलारिया। स्पर्श कर परमेश्वर, आपका स्पर्श मिले, आपका स्पर्श, आपका स्पर्श, आपका स्पर्श। ओ रे बाबा बाबा लारिया रिया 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 अंदो। ओ रे बाबा बाबा लारिया रिया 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 अंदो रे बाबा अंदो शेकलारिया। हालेलुया। तू आ, तू आ, तू आ। धन्यवाद पिता परमेश्वर,
Yes Lord,
Yes Lord
धन्यवाद पवित्र आत्मा, तेरी उपस्थिति का आशीष हम यहाँ पर महसूस कर रहे हैं।
yes प्रभु, यस यस प्रभु, यस पिता परमेश्वर,
हम महसूस कर रहे हैं कि तू यहाँ पर
yes Lord,
यस लॉर्ड,
है।
yes प्रभु जी,
हम महसूस कर रहे हैं कि तू हमारी प्रार्थनाओं का जवाब देने के लिए यहाँ पर उपस्थित है।
यस प्रभु, यस यस प्रभु जी, यस यस यस
हम महसूस कर रहे हैं कि तू हर एक भाई बहन को छू रहा है, स्पर्श कर रहा है।
यस प्रभु, यस प्रभु जी, यस यस प्रभु जी, धन्यवाद ओ रबा, धन्यवाद, यस धन्यवाद यीशु, ओ रबा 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 रबा, यस लॉर्ड, धन्यवाद यीशु,
तेरा स्पर्श हम महसूस कर रहे हैं। ओ रे बाबा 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 लारी अरी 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 अंदो। ओ रे बाला अरी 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 अंदो रे बाबा अंदो शेकलारिया। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। धन्यवाद धन्यवाद पिता परमेश्वर, धन्यवाद यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आते परमेश्वर।
धन्यवाद धन्यवाद, यस यस प्रभु जी,
प्रार्थना करते हैं, प्रार्थना करते हैं
यस
यस
परमेश्वर, हर भाई हर बहन को छू लीजिए,
लॉर्ड प्रभु, यस प्रभु, यस
यस प्रभु,
आपका स्पर्श महसूस करें
यस
यस प्रभु, यस
परमेश्वर।
राजा, छू ले प्रभु।
इनको तैयार करिए परमेश्वर वचनों को समझने के लिए, बुद्धि खोल दे परमेश्वर ताकि तेरे वचनों को समझ सकें और तेरे अनु तेरे अनुग्रह को, तेरी योजना को,
यस यस लॉर्ड, यस प्रभु, यस
Yes Lord, yes
तेरी प्रतिज्ञाओं को परमेश्वर, तेरे प्रेम को जान सकें परमेश्वर।
यस प्रभु जी,
और आज परमेश्वर बदल जाएं, ये बदल जाएं, ये वैसे ना रहें जैसे आए थे परमेश्वर।
यस यस
यस लॉर्ड, जब ये घर जाएं परमेश्वर, जाते हुए बदल जाएं परमेश्वर।
यस यस प्रभु जी,
yes आमीन, यस लॉर्ड,
यस लॉर्ड, अंदरूनी मनुष्यत्व इनका बदल जाए,
यस लॉर्ड, यस प्रभु,
दया
अंदरूनी
यस प्रभु,
कर, यस
मनुष्यत्व
धन्यवाद, हालेलुया,
प्रभु, यस प्रभु जी, दया कर,
यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से
यस प्रभु जी,
दया कर, दया कर।
मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं।
धन्यवाद,
प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की, हम सब कहेंगे जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए।
आमीन।
कोई बोलेगा हालेलुया हालेलुया। बोलिए एक साथ यीशु मसीह की, एक साथ बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की जय के योग्य परमेश्वर है। बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए। भजन संहिता 91 का 4 क्या कहता है? हे पृथ्वी के लोगों, उसकी जय जयकार करो, उसको ऊंचा उठाओ, क्योंकि वो भला है, उसकी भलाई सदा की है। Praise the Lord, hallelujah. हम धन्यवाद देते पिता परमेश्वर का कि आज का दिन परमेश्वर की ओर से हमें मिला। हम धन्यवाद देते हैं कि उसके घर में हमें आने का मौका मिला। कितने लोग आज उससे मिलना चाहते हैं? यस, कितने लोग चाहते हैं कि आज परमेश्वर का स्पर्श हमें महसूस हो? यस, विश्वास करिए। जब आप इस उम्मीद से आते हैं कि मैं यीशु के स्पर्श को पाऊं, मैं यीशु की ज्योति को पाऊं, मैं यीशु की कृपा को महसूस करूं, प्रेज़ द लॉर्ड। ये वो घर है, ये वो स्थल है, ये वो जगह है जहां पर यीशु मसीह आपको छुएगा। ये वो जगह है जहां पर आप पूरे नए हो जाएंगे। अंदरूनी मनुष्यत्व आपका बदल जाएगा, आपका स्वरूप बदल जाएगा। आमीन, हालेलुया। मैं बहुत उत्साहित हूं। परमेश्वर बहुत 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 अच्छा है और बहुत महान है। Hallelujah, praise the Lord. आज हम यीशु मसीह को और जानेंगे, आज हम यीशु मसीह के और करीब आएंगे। आज हम वचनों द्वारा हम जानेंगे कि प्रभु हमसे कितना प्यार करता है, यीशु मसीह क्यों आया और क्यों वो हमारे अंदर रहना चाहता है। आमीन, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. आज के वचनों के द्वारा मैं आपको बताऊंगा, जिस तरह Bible कहती है, वचन कहता है यूहन्ना आठ का पंद्रह की मैं जगत की ज्योति हूं। प्रेज़ द लॉर्ड, मैं जगत की ज्योति हूं। कौन कह रहा है? यीशु मसीह। और वो ज्योति जिस दिन आपके अंदर आती है, वो ज्योति जिस दिन आपके अंदर आ जाती है, जिस दिन आप उस ज्योति को ग्रहण कर लेते हैं, आपके अंदर का अंधकार दूर हो जाता है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। मैं आपको सच कह रहा हूं, ये कोई बाहरी ज्योति नहीं है, संसारिक ज्योति नहीं है, ये यीशु की ज्योति है। यीशु मसीह खुद ज्योति के रूप में धरती पर आए और यीशु मसीह खुद ज्योति के रूप में आपके अंदर रहना चाहते हैं, ताकि हमारा अंदरूनी अंधकार दूर हो जाए और हम उसकी महिमा को महसूस कर सकें, उसके उजाले में रहें, ताकि कोई भी अंधकार, कोई भी पाप हमें छू ना सके।
आमीन।
प्रेज़ द लॉर्ड। यहां पर एक व्यक्ति से मैं आपको मिलवाऊंगा जिसे आप लोगों ने सुना हुआ है, उसका नाम है ज़कई। प्रेज़ द लॉर्ड। आज देखिए ज़कई के घर में जब यीशु आए तो उसने क्या किया। आज हम जानेंगे कि यीशु मसीह ज्योति हैं और वो ज्योति के रूप में जब हमारे अंदर आते हैं तो हम क्या पाते हैं, हमारा हमारा अंदरूनी मनुष्यत्व तो कैसा हो जाता है। प्रेज़ द लॉर्ड। हम कैसे अपने जीवन को देखते हैं, हम कैसे जीने लगते हैं, हमारा जीने का अंदाज बदल जाता है, हमारा दुनिया को देखने का अंदाज बदल जाता है जब यीशु ज्योति के रूप में हमारे अंदर आता है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। यहां पर एक आदमी की बात हो रही है, ये सूदखोर है। प्रेज़ द लॉर्ड। ये लोगों से ब्याज पर पैसा लिया करता था, दिया करता था। आज इसके घर में यीशु आया है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। लूका उन्नीस का पांच, हालेलुया। हम ध्यान से पढ़ेंगे, समझेंगे। गॉड ब्लेस यू, हालेलुया।
लूका उन्नीस का पांच। जल्दी ध्यान से अपनी अपनी Bible को निकालिए और नोटबुक्स निकाल लीजिए। जो देख रहे हैं, मैं आपसे भी कह रहा हूं कि अपनी अपनी बाइबल्स को निकालिए और नोटबुक्स निकालिए ताकि आप उस आशीष को पाएं, ताकि आप इन वचनों को समझ सकें। और जो मैं बोल रहा हूं परमेश्वर के आशीष से उन्हें लिखते जाइए, ताकि बाद में जब आप इसको रिपीट देखना चाहें तो आप उसमें मनन कर सकें। Hallelujah, praise the Lord. लूका उन्नीस पांच।
जब यीशु उस जगह पहुंचा,
जब यीशु उस जगह पहुंचा, ये किस जगह की बात हो रही है? यरीहो की बात हो रही है। यरीहो, अगर हम इस पढ़ेंगे इस दृष्टांत को एक से दस के बीच में, तो यहां पर यरीहो देश में यरीहो से होकर जा रहा था यीशु। हालेलुया। यरीहो कौन सा देश था? यरीहो एक श्रापित जगह थी। यरीहो को इजरायलियों ने जीता था। आप अगर आप इतिहास जानते हैं, अगर आप जानते हैं कि यहोशू के समय में यरीहो कैसे जीता गया था, प्रेज़ the Lord, और कैसे उस यरीहो देश को जला दिया गया था। तो ये जो ज़क्कई है, ये यरीहो में रहता है, जो श्रापित है, जहां पर मूर्ति पूजा होती थी, जहां परमेश्वर को नकारते थे, जहां परमेश्वर को नहीं जानते थे। वो संसार, जिस संसार में, जिस संसार से आप आए हैं, वो भी परमेश्वर को नहीं जानता है। जिस संसार से आप आए हैं वो भी श्रापित है, क्योंकि परमेश्वर का नाम वो नहीं जानते हैं। हालेलुया। लेकिन परमेश्वर ने हमें कहां से उठाया? उस संसार से उठाया। परमेश्वर ने हमें अपना बनाया, कहां लाया? संसार से लेकर आया। और क्या दी हमें? अपनी ज्योति। इसलिए वो यरीहो से निकला, यरीहो से आया और यहां पर ज़क्कई नाम का एक आदमी मिला जो कि नाटा था। Bible कहती है वो नाटा था, छोटा था, उसका कद बड़ा नहीं था। मेरे भाई, मेरी बहन, कद हमारा कौन बढ़ाता है? जब हम प्रभु में आते हैं तो हमारा कद बढ़ता है। जब हम यीशु के हो जाते हैं तो हमारा कद बढ़ता है। Praise the Lord. जब हम यीशु के बन जाते हैं, जब उसकी ज्योति में अपने आप को ढाल लेते हैं, तब हमारा मनुष्यत्व बढ़ता है, तब हमारे अंदर की ऊंचाइयां बढ़ती हैं, तब हम स्वर्गीय स्थानों के स्वर्ग आप, आपका उत्तराधिकारी हो जाते हैं। Hallelujah, praise the Lord. हम जब तक संसार में थे हमारा कद छोटा था, क्योंकि धोखा हमारे अंदर था, ईर्ष्या हमारे अंदर थी, श्राप हमारे साथ था, पाप हमारे अंदर था, हमारा कद छोटा था। लेकिन आज जब हम यीशु में हैं, हमारा कद बुलंदियों पर है। हालेलुया।
हालेलुया।
ज़क्कई का कद छोटा था। Praise the Lord. कभी आपने महसूस किया है जब आप प्रभु में नहीं थे, जब आप संसार में थे, जब आप मूर्ति पूजक थे, जब आप नहीं जानते थे, कितने सीमित थे हमारे दायरे।
कितनी सीमित थी हमारी सोच, कितने गलत तरीके से हम दुनिया को देखते थे, कितने गलत तरीके से हम परमेश्वर को देखते थे। हम समझते थे कि वो सिर्फ एक मांगने वाली चीज है, हमें सिर्फ उससे लेना ही लेना है। हमारा कद कितना छोटा था, हम कितने कितने हम स्वार्थी थे, कितने निर्दयी थे। हमें अपनों को धोखा देने में भी शर्म नहीं आती थी। Praise the Lord. लेकिन जब हम यीशु में आए, जब यीशु ने हमें अपना बनाया, जब यीशु की ज्योति हमारे अंदर आई, जब हमारे पाप हमें दिखने लगे, जब हमें एहसास होने लगा कि अरे हम जो कर रहे थे वो तो पापी है, वो तो पाप है, वो शराब है, वो बंधन है, तो परमेश्वर ने दया की, परमेश्वर ने दया की और हमसे अपना मेल मिलाप कर लिया और हमारे अंदर से पापों को निकाल दिया, स्वार्थ को निकाल दिया, लालच को निकाल दिया, धोखे को निकाल दिया। Praise the Lord. और आहिस्ता आहिस्ता मेरे भाई मेरी बहन हमारा कद बड़ा होने लगा। आमीन, हालेलुया। हम पहले झुक के चलते थे, डर के चलते थे। जब हम इस संसार में थे झुकते थे, डरते थे। लेकिन आज जब यीशु की ज्योति हमारे अंदर आई तो हमारे अंदर आमीन उसकी आग आई। और जब उसकी आग हमारे अंदर आई तो हमारे अंदर से डर निकल गया। Praise the Lord. हम जान गए कि हम कौन हैं, हम जान गए कि हम पृथ्वी के अधिकारी हैं, हम जान गए कि स्वर्ग का अधिकारी मैं हूं, हम जान गए कि वो पिता जिसने स्वर्ग और धरती को रचा है वो मेरा पिता है। Hallelujah, Praise the Lord, आमीन।
Hallelujah.
मैं चाहता हूं मेरे भाई कि जब हम जिए हम अपने कद को आंकें, क्योंकि हमारा कद बढ़ चुका है, हमारा कद छोटा नहीं रह गया। पहले हम सीमित थे, लेकिन अब हम उसके पुत्र हैं। हमारे पास वो अधिकार है, हमारे पास वो सामर्थ है जो परमेश्वर के पुत्र के पास होता है।
हालेलुया। इसलिए इस ज़क्कई का कद छोटा था। जैसे ही उसने यीशु मसीह को देखा, वो गुलर के पेड़ पर चढ़ गया और गुलर के पेड़ पर चढ़कर वो यीशु मसीह से मिलना चाहता था। Praise the Lord, hallelujah. पांचवां वचन दोबारा पढ़ेंगे हम।
जब यीशु उस जगह पहुंचा,
जब यीशु उस जगह पहुंचा,
तो ऊपर दृष्टि करके उससे कहा, हे जक्कई, झट उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना अवश्य है।
हाँ हाँ, आमीन। क्या कहा यीशु मसीह ने? हालेलुया। अगर यीशु मसीह आपसे मिले, अगर आज यीशु मसीह आपसे मिले और कहे कि आज मुझे तेरे घर में रहना है।
Hallelujah, praise the Lord, hallelujah,
Praise the Lord. Hello, उसने ये नहीं कहा ज़क्कई से कि मुझे तेरे घर में आना है, मुझे तेरे घर से तुझसे मिलना है। नहीं, वो क्या कह रहा है ज़क्कई से कि मुझे तेरे घर में रहना है।
आमीन, प्रेज़ the Lord, hallelujah,
आमीन। मेरा यीशु आपके घर में रहना चाहता है। वो चाहता है कि मैं, मैं अपने बच्चे के घर में रहूं, मैं उस घर में रहूं जिसे मैंने पवित्र किया है। हालेलुया।
hallelujah.
वो कहता है ज़क्कई से कि ज़क्कई, मुझे तेरे घर में रहना है। और जैसे ही यीशु उसके घर में आया, जैसे ही वो ज्योति ज़क्कई के अंदर आई, जैसे ही वो ज्योति के रूप में यीशु से घर में आया, देखिए आठवां नौवां क्या कहता है, आठवां और नौवां।
जक्कई ने खड़े होकर प्रभु से कहा,
ज़क्कई ने खड़े होकर प्रभु से कहा,
हे प्रभु देख, मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को देता हूँ,
देख प्रभु, मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को देता हूं।
और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है तो उसे चौगुना फेर देता हूँ।
हाँ, प्रेज़ द लॉर्ड। यदि किसी का अन्याय करके मैंने लिया है तो चौगुना फेर देता हूं। हालेलुया। जैसे ही ज्योति के रूप में यीशु उसके अंदर आया, उसे अपने पाप दिखने लगे, उसे अपने पाप दिखने लगे कि यीशु, मैंने अगर किसी से लिया है, मैंने अगर गुनाह किया है, मैंने अपराध किया है, मैंने धोखा दिया है, मैंने लूटा है, मैंने हत्या की है, यीशु मैं चंगा होना चाहता हूं, मैं पवित्र होना चाहता हूं। प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु की ज्योति ने बताया उसको कि तेरे अंदर क्या-क्या पाप है। जब ज्योति हमारे अंदर आती है मेरे भाई मेरी बहन, हम जानते हैं, हम समझ जाते हैं कि हमें, हमें किन पापों से हम गुजर रहे हैं। जब ज्योति हमारे अंदर आती है तो पापों से छुटकारा मिलता है हमें। हालेलुया। ज्योति जब यीशु के रूप में अंदर आई, ज़क्कई ने खड़े होकर कहा कि प्रभु से, हे प्रभु देख, मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को देता हूं, नहीं चाहिए मुझे संपत्ति, नहीं चाहिए मुझे ये पैसा जो मुझे तुझसे दूर कर दे।
Praise the Lord. नहीं चाहिए मुझे ऐसा पैसा, नहीं चाहिए ऐसी संपत्ति जो मेरी बुद्धि को बंद कर दे, जो मुझसे पाप कराए, नहीं चाहिए। Praise the Lord, hallelujah. जब यीशु ज्योति के रूप में जक्कई के अंदर आया, जब वो रहने लगा, तो उस ज्योति ने दिखाया कि क्या अंधकार है उसके पास, वो किस अंधकार में रह रहा है। इसलिए यीशु क्या चाहता है? मेरे बच्चे सदा मेरे साथ रहे। पहला कुरिन्थियन ग्यारह का चौबीस क्या कहता है? प्रभु भोज क्या सिखाता है हमें मेरी बहन? प्रभु भोज क्या सिखाता है कि जब भी तुम प्रभु भोज को लो, जब भी इस रोटी को लो जो मैं हूं, तो मेरी याद में यही करना। आमीन। क्यों कहा यीशु मसीह ने हम कि तेरा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है? Praise the Lord. वो आपको मंदिर क्यों कहता है? कि वो आपके मंदिर में रहना चाहता है। Praise the Lord. ताकि आप उस उजाले में रहें, आप अंधेरे में ना रहें। अंधेरे में रहते हुए हमारी बुद्धि बंद हो जाती है। ये जक्कई जो सूदखोर था, जो पैसा लेता था, हालेलुया, ये बताता है, ये वचन बताता है कि किस तरीके से ज्योति आपकी बुद्धि खोलती है। क्या कहता है? दू-, दूसरा अध्याय पढ़ो, यदि मैंने यहां से वहां से पढ़ो।
यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है
यदि का, यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके मैंने लिया है तो मैं उस चौगुना फेर दूंगा।
तो उसे चौगुना फेर देता हूँ।
यानी कि आप सोचिए कि जक्कई के अंदर जब ज्योति आई, जब यीशु मसीह आए, तो उसने उसकी कीमत को समझा। Praise the Lord. यानी कि जक्कई क्या कहता है कि मुझे ज्योति को चाहिए, मुझे यीशु चाहिए, चाहे मुझे चौगुना क्यों ना देना पड़े, चाहे मुझे अपनी सारी संपत्ति क्यों ना देनी पड़े, लेकिन मैं उस पाप से निजात पाना चाहता हूं जिसने मुझे तुझसे दूर कर दिया था। Hello, praise the Lord, hallelujah. विश्वास करिए मेरे भाई, परमेश्वर यीशु की ज्योति को आपके अंदर इसलिए भेजता है, यीशु मसीह को धरती पर इसलिए लेकर आया ताकि हम उस पाप से वाकिफ हो जाएं, ताकि हम उस पाप को समझ सकें जिस पाप की वजह से हम प्रभु से दूर हो गए। क्योंकि जब हमारे अंदर पाप होता है ना मेरे भाई, तो हम उस पाप के दास हो जाते हैं। हम नहीं समझ पाते कि हमें क्या करना है। रोमियो सात पंद्रह और उन्नीस बीस, हालेलुया। रोमन सेवन फिफ्टीन नाइनटीन ट्वेंटी। पाप एक ऐसी चीज है जो आपको गुलाम बना देता है।
आप समझ रहे हैं? पाप एक ऐसी चीज है जो आपको गुलाम बना देता है और शैतान आपके अंदर पाप डालता है ताकि आप गुलाम हो जाएं, पाप के दास हो जाएं। देखिए यहां पर क्या कहता है, प्रेज the Lord. Romeo सात का पंद्रह में पौलुस ने बहुत ही बखूबी तरीके से समझाया है कि मेरे अंदर जब पाप था तो मैं क्या था। क्यों?
जो मैं जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता।
हाँ बेटे बोलो। हाँ, जिसके अंदर पाप है, ये ज़क्कई नहीं जानता था कि क्या कर रहा है। जैसे इसके अंदर ज्योति आई, इसने अंगीकार किया कि यदि मैंने किसी का बुरा किया होगा तो मैं चौगुना लौटा दूंगा। आमीन। यानी कि उसने जब किया था तो सोचा नहीं था। ज़क्कई ने जब पाप किया था, जब उनसे पैसे लिए थे, जब उनके लिए, जब उनका कब्जा किया था, जब उनकी प्रॉपर्टी गिरवी रख ली थी, तो उसने सोचा नहीं था कि मैं पाप कर रहा हूं। लेकिन आज जब यीशु ज्योति के रूप में उसके अंदर आया, तब उसे एहसास हो रहा है कि मैंने पाप किया था, यदि मैंने पाप किया था। इसलिए पंद्रहवां क्या कहता है बेटा, जल्दी पढ़ो।
जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि
जो मैं करता हूं उसको नहीं जानता, उस समय नहीं जानता हूं। ज़क्कई उस समय नहीं जान रहा था कि वो गलत कर रहा है। यही तो पाप है, यही तो पाप है। हम नहीं जानते कि हम अपने धंधे को बढ़ाने के लिए झूठ बोल रहे हैं, हम अपनी नौकरी पाने की लालसा के लिए झूठ बोल रहे हैं, और इसका क्या अंजाम होगा हम नहीं जान रहे हैं कि छोटा सा लालच हमें कितना दूर कर देगा प्रभु से। छोटा सा पैसे का लालच, वो कहता है मैं नहीं जानता हूं। किसी को धोखा देने से पहले मैं नहीं जानता था कि मैं गलत कर रहा हूं। किसी की हत्या करने से पहले मैं नहीं जानता था कि मैं मैं गलत कर रहा हूं। व्यभिचार करने से पहले मैं नहीं जानता था कि मैं गलत कर रहा हूं। प्रेज the Lord. दोबारा पढ़िए।
जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता,
हाँ, नहीं जानता हूं। आगे।
क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वह नहीं किया करता,
हाँ, और
परंतु जिससे मुझे घृणा आती है वही करता हूँ।
आमीन। सुना है मैंने, पहले हमने सुना था कि प्रभु है, कोई है। मैं एक हिंदू परिवार से आता हूं। 2004 में परमेश्वर ने मुझे चुना और छुआ और अपना बना लिया, धन्यवाद उसका। लेकिन 2004 से पहले एक मूर्ति पूजक था मैं। मैं नहीं जानता था कि मैं क्या कर रहा हूं। मैं जानता था ये काम गलत है, लेकिन मेरे अंदर जो पाप था वो मुझसे गलत करवाता था।
मैं जानता था कि धोखा देना पाप है, मैं जानता था कि किसी का पैसा हड़पना पाप है, लेकिन मैं पाप का दास था। पाप इतना हावी था मेरे ऊपर कि मैं नहीं समझता था कि अगर मैं किसी को धोखा दूंगा, अगर मैं किसी का माल हड़प लूंगा, अगर मैं व्यभिचार करूंगा, अगर मैं गलत निगाह से किसी को देखूंगा तो मैं क्या खो रहा हूं। Praise the Lord. Hello, क्या खो रहा हूं मैं? उड़ाऊ का पुत्र, उड़ाऊ पुत्र जब वापस आया, अगर आप पढ़ेंगे लूका पंद्रह का बत्तीस, जब उसने बाप से पैसा लिया और चला गया, और वो कहानी बताती है कि दूसरे देश में जाकर उसने गलत तरीके से उस पैसे को उड़ा दिया, गलत तरीके से पैसे को उड़ा दिया। उसको नहीं पता था कि वो क्या कर रहा है, वो समझ रहा था कि मेरा पैसा है, जहां जी चाहूंगा उड़ा दूंगा। लेकिन उसे एहसास हुआ कि मैंने परमेश्वर के विरुद्ध और अपने पिता के विरुद्ध पाप किया है। और जब वो वापस लौटा तो उसका पिता क्या कहता है?
परंतु अब आनंद करना और मगन होना चाहिए, क्योंकि यह तेरा भाई मर गया था।
मर गया था वो। उसका पिता कह रहा है ये मर गया था। आमीन। क्या आप जीवंत होते हुए ऐसा करेंगे? जिसकी आत्मा मरी होती है वही गाल, वही गलत काम करने में हिचकिचाता नहीं है। किसी का हक मारने में कठोर हो जाता है, किसी को दुख देने में उसको मजा आता है, क्योंकि उसकी आत्मा मरी हुई है। इसलिए उसका बाप क्या बोलता है? क्योंकि ये मर गया था, अब जिंदा हो गया है। हम लोग क्या मर गए थे? हम लोग मरे हुए थे। बोलिए मैं मरा हुआ था।
मैं मरा हुआ था,
जोर से बोलिए मैं मरा हुआ था, अब जिंदा हूं, अब यीशु में जिंदा हूं, अब यीशु की ज्योति मुझ में है।
मैं मरा हुआ था, अब जिंदा हूँ, अब यीशु में जिंदा हूँ, अब यीशु की ज्योति मुझ में है।
आमीन।
आमीन।
तो क्या कहता है वचन? कि मैं नहीं जानता था कि मैं क्या कर रहा हूं। पंद्रह दोबारा पढ़िए रोमियो।
जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वही किया करता हूँ, परंतु जिससे मुझे घृणा आती है वही करता हूँ।
हाँ हाँ हाँ, उन्नीसवां,
क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ वह तो नहीं करता, परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही किया करता हूँ।
हाँ हाँ, जिस अच्छे काम की मैं इच्छा नहीं करता, जिस अच्छे काम की
मैं इच्छा करता हूँ वह तो नहीं करता।
वो तो नहीं करता, क्योंकि कराने वाला कौन है मुझसे? मुझसे काम कराने वाला कौन है? अब कौन काम करा रहा है आपसे? ज्योति।
कौन? यीशु की ज्योति आपके अंदर है। आमीन। अब जब हम काम करते हैं गलत, अब जब पाप हमारे सामने आता है, अब जब झूठ बोलने का कोई मौका आता है, तो हमें डर लगता है कि नहीं नहीं हमें झूठ नहीं बोलना है, नहीं हमें गलत काम नहीं करना है, क्योंकि हम जान गए कि अभी प्रभु की ज्योति हमारे अंदर है, वो हमें बताती है कि हमें अंधकार में नहीं जाना है। लेकिन उस समय उन्नीसवां द्वारा पढ़िए बेटा।
क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ वह तो नहीं करता, परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही की।
हाँ। हाँ।
अतः यदि मैं वही करता हूँ जिसकी इच्छा नहीं करता, तो उसका करने वाला मैं न रहा, परंतु पाप जो मुझमें बसा हुआ है।
आमीन। तो कौन करता है? पाप जो मुझ में बसा हुआ है वो करता है, वो मुझसे काम करा रहा है। मैं जानता हूं ये काम अच्छा है लेकिन नहीं कर पा रहा हूं। मैं जानता हूं ये काम बुरा है, मुझे नहीं करना चाहिए, लेकिन करता हूं। Praise the Lord. कौन करा रहा है? पाप। एक समय में मैं भी शराब पीता था, मैं बॉलीवुड से हूं और शराब पीता था और घर में बहुत लड़ाई होती थी शराब पीने के चक्कर में। हालेलुया। और रोज रात को रात को पीता था और कहता कहता नहीं सुबह नहीं पीऊंगा, अब नहीं, कल नहीं पीऊंगा यार, बहुत बेकार है यार, पैसे भी जाते हैं और नहीं अभी नहीं पीऊंगा। फिर नेक्स्ट डे पीता था, यानी कि मैं जानता था शराब पीनी गलत है। आमीन। क्या कह रहा था? पाप का दास। जब मैं पाप, पाप मेरे अंदर था, मैं नहीं समझता था कि मैं क्या कर रहा हूं। लेकिन आज जब यीशु की ज्योति मेरे अंदर है, जब यीशु मेरे अंदर है, तो मुझे पता है कि पाप क्या है। इसीलिए वो जो था ज़क्कई, वो जान गया था। जब यीशु उसके अंदर आया, उसके अंदर एहसास हुआ कि नहीं, मेरे अंदर पाप है। यही तो खूबी है। जैसे यीशु आपके अंदर आता है मेरे भाई मेरी बहन, आपके अंदर से पाप। Praise the Lord. इसीलिए परमेश्वर हमारे पापों को, हमारे शापों से हमें मुक्त करता है। दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह उन्नीस पढ़ते हैं। Praise the Lord. क्यों मुक्त करता है और हमें मेल मिलाप की सेविकाई देता है? पढ़िए दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह, जल्दी पढ़िए।
ये ये सब बातें परमेश्वर की ओर से है, जिसने मसीह के द्वारा अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया।
इसीलिए परमेश्वर अपने आप हमारे अपराधों को माफ करता है, हमसे मेल मिलाप करता है कि मैं परमेश्वर हूं। इसलिए कहते हैं ना, Bible कहती है कि तुम मुझे नहीं चुनते हो, मैं तुम्हें चुनता हूं। हम समझते हैं कि हम चुन रहे हैं परमेश्वर को। अरे धन्यवाद दीजिए कि उसने आपको चुन लिया। आप बहुत सौभाग्यशाली हैं मेरी बहन कि आप यीशु को जानते हैं।
हालेलुया।
मैं सच कह रहा हूं, मैं सच कह रहा हूं, आज जो नहीं जानते हैं, हमारे पासवानों को, हमारी कलीसियाओं को तोड़ रहे हैं, वो नहीं जानते हैं कि वो कितना विरुद्ध काम कर रहे हैं। परमेश्वर के विरुद्ध कलीसिया को तोड़ना, हमारे पासवानों को तोड़ना गलत है। वो क्या कहते हैं कि हम कन्वर्ट कर रहे हैं। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर ने हमारे पापों, हमारे शापों से हमें मुक्त किया। उन्नीसवां पढ़िए, दूसरा कुरिन्थियन पांच का उन्नीसवां।
अर्थात परमेश्वर ने मसीह में होकर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया।
हाँ हाँ, उन्नीसवां पढ़िए, उन्नीसवां। हाँ,
अर्थात परमेश्वर ने मसीह में होकर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया।
अपने आप उसने हमसे नहीं पूछा, लेकिन हमारे साथ उसने मेल मिलाप कर लिया। भजन संहिता बत्तीस का एक क्या कहता है? धन्य है वो, धन्य है वो जो मन, जो पवित्र हैं, जो शुद्ध हैं, जिनके पाप क्षमा हुए हैं, जिनके पाप ढांप दिए गए हैं। प्रेज़ the Lord. धन्य है वो। आप और मैं धन्य हैं कि हमारे पाप क्षमा हो चुके हैं। जक्कई के घर में यीशु मसीह ने क्या कहा कि आज इस घर में उद्धार आया है। उद्धार तब तक नहीं आ सकता जब तक आपके अंदर से पाप ना निकले। जक्कई ने महसूस किया, जैसे ही ज्योति अंदर आई, जैसे यीशु मसीह अंदर आया, जक्कई ने महसूस किया कि मेरे अंदर जो मेरा गलत था, मेरे अंदर जो पाप थे, मेरे अंदर जो अंधकार था, वो मेरे अंदर से जा रहा है। Praise the Lord. कितने आप लोग महसूस करते हैं कि जो पहले अंधकार था वो मेरे अंदर से निकल रहा है? Praise the Lord. यही है परमेश्वर का तरीका। इसीलिए यीशु मसीह को लेकर आया वो, इसीलिए यीशु मसीह कहता है मैं ज्योति हूं, ताकि मैं वो ज्योति बनकर तुम्हारे साथ रहूंगा। Hallelujah, praise the Lord. ज्योति ही है जो परमेश्वर, ज्योति ही है जो आपको पाप से आपको दिखाती है कि आपके अंदर क्या है। अपने कमरे की लाइट आप ऑन करते हैं, अंधेरा चला जाता है, तब आपको दिखता है अरे ये घर पेंट नहीं हुआ, ये भी यहां जाले लगे हुए हैं, यहां भी जाले लगे हुए हैं, ये भी काला है, दिखता है ना? अंधेरे में अपने घर को देख सकते हैं आप?
जब अपने घर की आप लाइट ऑन करते हैं तब आपको पता लगता है नहीं यार इस घर को पेंट की जरूरत है यार, अभी काले काले धब्बे बहुत हो गए हैं, बहुत जाले हो गए हैं। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। इसीलिए यीशु ज्योति बनकर आपके जीवन में आया ताकि आप जान सकें कि हमारे अंदर क्या-क्या कमी है, कौन से अंधकार हैं, कौन से पाप हैं, कौन से गुप्त पाप हैं जिन्हें हमें अपने अंदर से निकालना है और परमेश्वर के योग्य बनना है। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए मेरे भाई अंतिम वचन देखेंगे, लूक अपना इफिसियो पांच का तेरह चौदह पंद्रह। यीशु ज्योति है और वो ज्योति हमें क्या क्या देती है, देखिए इफिशियन पांच का तेरह।
पर जितने पर जितने कामों पर उलाहना दिया जाता है वे सब ज्योति से प्रकट होते हैं,
हाँ हाँ, हालेलुया, वे सब ज्योति से प्रकट होते हैं। आगे,
क्योंकि जो सब कुछ प्रकट करता है वह ज्योति है।
आमीन। सब कुछ, सब गलत चीजों को प्रकट करने वाले कौन कौन है? Praise the Lord. सब चीजों को, जो गलत चीजें हैं उनको प्रकट करने वाले कौन है? ज्योति है। यीशु मसीह आया ताकि यीशु मसीह ने संसार में आकर पाप को प्रकट किया, शैतान को प्रकट किया कि ये शैतान है ये। Praise the Lord. आपको पता है कि आपको मैं परमेश्वर कौन है और शैतान कौन है? ये कब पता लगा लोगों को? यीशु मसीह के आने के बाद। ज्योति ही है जो पापों को प्रकट करती है। ज्योति बताती है कि पाप क्या है, ज्योति बताती है कि शैतान कौन है। इसलिए वो कहता है, प्रेज द लॉर्ड, चौदहवां, इस कारण वो कहता है, हे सोने वाले जाग और मृतकों में से जी उठ, तो मसीह की ज्योति तुझ पर आ पड़ेगी, आ चमकेगी। अब मत सो। जब तुझे यीशु मसीह के बारे में पता लग गया है, अब मत सो, अब मत सो, अभी जाग, अंधेरे में मत रहे अभी भी। ये चेतावनी है, ऐ सोने वाले जाग। प्रेज द लॉर्ड, जाग, उस भौतिक नींद से जाग, उस लालच की नींद से जाग, उस स्वार्थ की नींद से जाग। प्रेज द लॉर्ड, जाग, मृतकों में से जी उठ, क्योंकि अगर तू सो रहा है तो तू मरा हुआ है। अगर तू सो रहा है तो तू मरा हुआ है। उड़ाऊ पुत्र की कहानी में उसके पिता ने क्या कहा? मेरा बेटा मर गया था, अब जिंदा हो गया है। क्यों जिंदा हो गया है? क्योंकि उसके अंदर ज्योति आ गई है। वो पाप को पहचानने लगा है। वो चाहता है मेरे अंदर से पाप निकल जाए। यही तो काम है ज्योति का।
मेरे अंदर से पाप निकल जाए, उजियाला आ जाए मेरे अंदर। इसलिए जाग, मृतकों में से जी उठ, तो मसीह की ज्योति तुझ पर चमकेगी। तो अगर तू नहीं जी उठेगा, अभी भी वक्त है। अगर तूने कुछ ऐसे पाप किए हैं जो तू समझता है कि छोटे हैं, अगर तूने ऐसे पाप किए हैं जिसे तू समझता है कि कोई नहीं देख रहा है, अगर तूने ऐसे पाप किए हैं जो तू समझता है कि वो पाप नहीं है, मेरे भाई मेरी बहन, अभी भी वक्त है कि हम उठ जाएं, जाग जाएं और जकई की तरह बोले, यीशु मैं जान गया हूं कि मैं पापी हूं। जकई की तरह हम बोले कि नहीं, मैं जान गया हूं कि मैंने पाप किया है, मैं अपने अंदर से पाप को निकालना चाहता हूं, मैं अपने अंदर से व्यभिचार को निकालना चाहता हूं, मैं अपने अंदर से स्वार्थ को निकालना चाहता हूं, मैं अपने अंदर से अंधकार को दूर करना चाहता हूं। तब यीशु की ज्योति आप में चमकेगी। आमीन। तब यीशु की ज्योति आप में चमकेगी। और क्या कहता है सोलहवां पंद्रहवां, इसीलिए सावधान रहो कि तुम कैसी चाल चलते हो, निर्बुद्धि मनुष्यों के सदृश नहीं वरन बुद्धिमानों के सदृश चलो। सावधान रहो। लोग जानने के बाद भी नहीं चलते हैं, लोग जानने के बाद भी वचन पे नहीं चल रहे हैं। दुख है। परमेश्वर को पहला स्थान नहीं दे रहे हैं, संसार को पहला स्थान दे रहे हैं। आप सोचिए, अगर आप जकई को समझ जाएंगे ना, जकई का मतलब पता क्या है? जकई नाम का मतलब पता है? मैंने बताया था एक बार, किसी को याद नहीं होगा। जकई का नाम का मतलब क्या है? पवित्रता। क्या नाम है? पवित्रता। जकई नाम का मतलब है पवित्रता। मेरे भाई, ये वक्त है जब वो चेतावनी हमें हमें बुला रही है। परमेश्वर उस चेतावनी के द्वारा हमें जगा रहा है कि जाग, सोने वाले जाग और मृतकों में से जी उठ, तो मसीह की ज्योति तुझ में चमकेगी। अरे भाई, वो ज्योति है और वो चाहती है कि हम अपने अंधकार से निकल जाएं, हम ज्योति के साथ रहें।
हम ज्योति के साथ रहें और ज्योति हमेशा अनंत काल के लिए आपके संग रहना चाहती है और वो है। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए विश्वास करिए, यीशु ज्योति है। इसलिए परमेश्वर यीशु को क्यों लेके आया? ताकि हम उस ज्योति को जानें, ताकि हम उस ज्योति के जरिए खुद के अंदर छुपे हुए पापों को जानें और पश्चाताप करें, माफी मांगें और उससे कहें कि नहीं, मुझे तेरे अनुसार जीना है, मुझे तेरे प्रकाश की जरूरत है, मुझे तेरे जो ज्योति की जरूरत है, मुझे नहीं रहना अंधकार में। हालेलुया। विश्वास करिए, जैसा ही आप अंगीकार करेंगे, जैसे ही आप कहेंगे कि मुझे अंधकार में नहीं रहना है, मुझे ज्योति में रहना है, विश्वास करिए आपके सामने यीशु खड़ा होगा और वो अपना हाथ आपके सामने बढ़ा होगा। विश्वास करिए,
आमीन, हालेलुया।
विश्वास करिए। जिस दिन आप यह अंगीकार करेंगे, जिस दिन आप कहेंगे कि मुझे प्रभु, मुझे अंधकार के साथ नहीं ज्योति के साथ रहना है, आप यीशु को अपने साथ खड़ा हुआ पाएंगे। Praise the Lord. और जब आप उठेंगे ना, वो आपको गले लगा लेगा, वो अपना पुत्र बना लेगा, वो आपको अधिकार देगा। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए ज़क्कई का जीवन बदल गया। इसलिए यीशु मसीह ने कहा, आज इस घर में उद्धार आया है। परमेश्वर आपसे बहुत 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 प्यार करता है। उसने अपने इकलौते पुत्र का आपके लिए बलिदान दिया है। विश्वास करिए। रोमियो आठ का बत्तीस पढ़ के मैं समाप्त करूंगा कि यीशु मसीह जो आपके लिए आया, उसने बलिदान दिया, वो परमेश्वर जिसने अपने इकलौते पुत्र को तक नहीं रख छोड़ा, उसने आपके लिए अपने इकलौते पुत्र को दे दिया, तो वो आपको सब कुछ क्यों नहीं देगा? इस चीज को समझना जरूरी है, इस वचन पर विश्वास करना जरूरी है, ताकि हम फिर अंधकार में ना जाएं। वो परमेश्वर जिसने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया, अपने इकलौते पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा हमारे लिए, तो वो हमें सब कुछ क्यों नहीं दे देगा? जब वो हमारा, जब वो हमारे लिए अपने पुत्र को दे सकता है, तो क्या धंधा नहीं दे सकता, रोटी नहीं दे सकता? उसको नहीं पता कि हमें भूख लगती है? क्यों बता रहा है वो? इस वचन पर अगर आपने विश्वास नहीं किया तो आप प्रभु से दूर हो जाएंगे।
परिणाम है, प्रमाण है कि यीशु मसीह 2021 साल पहले आपके लिए मरा है और मर के जिंदा हो चुका है। आज भी उसकी कब्र खाली है। अगर परमेश्वर आपके लिए अपने इकलौते पुत्र को बलिदान कर सकता है तो वो आपकी छोटी मोटी जरूरतों को पूरा नहीं कर सकता है। और कभी कभी कहते, आप कहते हैं कि नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्यों आप अपने जीवन में उसकी आशीषों को नहीं देख रहे हैं? क्योंकि आपके अंदर वो स्वरूप नहीं है। आप परमेश्वर के अनुसार नहीं चल रहे हैं। आप अपने अंदर से अंधकार दूर करना नहीं चाहते हैं और आशीष पाना चाहते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आपने अपना अंधकार दूर नहीं किया तो आप आशीष नहीं पा सकते। उसकी आशीष पाने के लिए आपको अपने अंदर का अंधकार दूर करना पड़ेगा। और परमेश्वर का मकसद है आपके अंदर का अंधकार दूर हो। परमेश्वर इस बात से खुश नहीं होता कि आपको रोटी दे, आपको कपड़ा दे, आपको धंधा दे। नहीं, अगर आपका अंधकार दूर नहीं हो रहा है, ही इज इंटरेस्टेड कि आपका अंधकार दूर हो। रोटी कपड़ा मकान कोई बड़ी बात नहीं है। जो सिर्फ रोटी कपड़ा मकान के लिए जी रहे हैं ना, उनको पता ही नहीं है जीवन क्या है। उनको पता ही नहीं है जीवन क्या है। उनको पता ही नहीं है प्रभु क्या है। परमेश्वर इंटरेस्टेड है आपके अंदर ज्योति डालने के लिए। वो इंटरेस्टेड नहीं है कि आपको रोटी मिले, आपका धंधा अच्छा चले। अरे वो तो चलेगा ही, पहले उजाला आपके अंदर आना चाहिए। अगर आपके अंदर उजाला नहीं है, करोड़ों रुपए भी आपके लिए कुछ भी नहीं है, कोई मायने नहीं रखता है। लेकिन जिस दिन आपके अंदर उजाला आएगा, उस दिन आप, उस दिन आप ऐसा आनंद महसूस करेंगे, ऐसी शांति महसूस करेंगे, आप सोच नहीं सकते। आमीन। इसलिए उसकी ज्योति को हम हमेशा अपने अंदर बनाए रखिए। मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। कितनों ने ग्रहण किया? Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, God bless you.